प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात विषय विज्ञान उड़ान चरण टू के अंदर पाठ नौ मृदा करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। कार्यपत्रक एक में आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ए, नीचे दिए गए चित्रों को ध्यानपूर्वक देखें और चर्चा करें कि तेज़ बारिश होने पर कहाँ से अधिक मिट्टी के साथ बहकर आएगी और क्यों। पहले में घना जंगल है, दूसरे में मरुस्थल है यानी कोई पेड़ पौधे नहीं है, तीसरे में घास का मैदान है। तो प्यारे बच्चों, मरुस्थल के अंदर क्या है, मिट्टी ज़्यादा बहेगी। इस तरह से होने वाली मिट्टी के बहाव को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं मृदा अपरदन, अपरदन या भूमि कटाव भी इसे कह देते हैं। ठीक है, मिट्टी के बहाव को, बहाव के क्या क्या नुकसान, नुकसान हो सकते हैं। ऊपरी, ऊपरी उपजाऊ मिट्टी जो है, या हम कह सकते हैं उपजाऊपन में कमी आएगी, उपजाऊपन में कमी, ऊपरी मिट्टी के साथ पोषक तत्व बह जाते हैं, मिट्टी के साथ पोषक तत्व बह जाते हैं। ठीक है, जिससे मिट्टी है वो मरुस्थल में बदल जाएगी। आगे इस तरह से होने वाली मिट्टी के बहाव को रोकने के उपाय लिखो। तो इसका एक ही है, पेड़ पौधे लगाकर, पेड़ पौधे लगाकर, पेड़ पौधे लगाकर हम मिट्टी के बहाव को रोक सकते हैं, क्योंकि पौधों की जो जड़ें हैं वो मिट्टी को बांधे रखती है। आगे है ताक्सी, राम और राधा ने तीन अलग अलग तरह की मिट्टी के नमूने इकट्ठे किए। नीचे दी गई तालिका में बताया गया कि उनमें से रेत, कंकड़ और मिट्टी कितनी अधिक मात्रा में है। तो ताक्सी द्वारा कंकड़ कम है, रेत ज़्यादा है, मिट्टी भी ज़्यादा है, तो इस प्रकार की मिट्टी दुमटी मिट्टी हो सकती है। कौन सी हो सकती है? दोमटी मिट्टी हो सकती है। राम द्वारा एकत्रित में क्या है? कंकड़ ज़्यादा है, रेत ज़्यादा है, मिट्टी कम है, तो ये बालू या बलुई मिट्टी है इसकी। राधा द्वारा एकत्रित में क्या है? कंकड़ कम है, रेत भी कम है और मिट्टी ज़्यादा है, तो ये चिकनी मिट्टी है। कौन सी मिट्टी है? चिकनी या मृत्तिका या मृण्मय इसको कह सकते हैं। निम्न प्रश्नों के मिट्टी के कौन से नमूने से पानी जल्दी रिस जाएगा और क्यों?
तो इसमें जो है वो बलुई मिट्टी में, कौन सी मिट्टी में? बलुई मिट्टी में। बलुई मिट्टी के अंदर खाली स्थान ज़्यादा होते हैं, जिससे पानी जल्दी नीचे रिस जाता है। अगर ताक्सी, राम और राधा मिलकर मिट्टी का मटका बनाना चाहते हैं तो कौन सी मिट्टी के नमूने अच्छे बनेंगे? कौन सी मिट्टी के नमूने? यानी चिकनी मिट्टी या चिकनी मिट्टी या जिसको मृत्तिका या मृण्मय मृदा भी कहते हैं, ठीक है। आगे है कार्यपत्रक तीन। सेल कणों और ह्यूमस का मिश्रण मृदा कहलाता है। मृदा की परिभाषा क्या है? सेल कणों और ह्यूमस का मिश्रण मृदा कहलाता है। जीवाणु जैसे बैक्टीरिया, पादप, मूल जैसे जीव भी मृदा के महत्वपूर्ण अंग होते हैं। मृदा को उसमें पाए जाने वाले विभिन्न विभिन्न आमाप के कणों के अनुपात के आधार पर बलुई, दुमटी और मृण्मय के रूप में वर्गीकृत किया गया है। जिसमें मोटे कणों का अनुपात ज़्यादा होता है वो बलुई होती है, जिसमें मोटे और छोटे कणों का अनुपात बराबर होता है वो दुमटी होती है, और जिसमें छोटे कण ज़्यादा होते हैं वो मृण्मय होती है। किस मृदा के कण सबसे बड़े था, किस मृदा के कण छोटे होते हैं, तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। बलुई के सबसे बड़े और मृण्मय यानी मृत्तिका के सबसे छोटे। किस मृदा के कणों में रिक्त स्थान ज़्यादा होता है? तो ये होता है बलुई में। किस मृदा के कण आपस में अधिक जुड़े होते हैं? ये होते हैं मृत्तिका या मृण्मय मृदा या चिकनी मिट्टी भी कह सकते हैं। किस मृदा में जल धारण क्षमता अधिक होती है? किस मिट्टी में होती है? तो ये भी मृत्तिका के अंदर होती है, इसी में होती है या चिकनी मिट्टी में होती है। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।